दोस्तों वेलकम टू द चैनल. दोस्तों, आज हम नया टॉपिक शुरू करेंगे और टॉपिक का नाम है हमारे पास mechanical properties of fluids. अब fluids क्या होते हैं? तो fluids देखिए, इसमें पानी भरा है और पानी एक fluid है। Suppose this is a fluid. अब इस fluid की पूरी जानकारी हमें इस चैप्टर में लेनी है। आज हम इंट्रोडक्टरी लेक्चर में बात करेंगे ताकि fluid क्या होता है, Fluid Mechanics क्या होता है, incompressible liquid क्या है, सॉलिड और fluids में क्या डिफरेंस है, ये हमें आज के लेक्चर में बात करनी है। तो बहुत ही अच्छा और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक हमने शुरू किया है। हाइड्रोस्टैटिक्स के बारे में पढ़ना है, pressure के बारे में पढ़ना है, व्हाट इज एटमॉस्फेरिक pressure के बारे में हमें पढ़ना है। तो हम जब इसे पढ़ने का, पढ़ना शुरू करने वाले हैं तो हमें एक चीज बहुत ही ध्यान से ध्यान में रखनी है कि हम जब पढ़ेंगे तो हम मैटर की अगली स्टेज के बारे में डिस्कस कर रहे हैं जो सॉलिड के बाद में आती है। अब सॉलिड के बाद में जो स्टेज है वो liquids भी हम कह सकते हैं। तो बिल्कुल अब शुरू करेंगे हमारा chapter that is mechanical properties of fluid. कभी-कभी इसे Fluid Mechanics भी कहा जाता है। तो कुछ भी हो, अंदर का कंटेंट सब तरफ कैसा है, सेम है। ये ये टॉपिक जो है ये हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है जब हम स्टेट बोर्ड और cbse बोर्ड के एग्जामिनेशंस के बारे में पढ़ना चाहते हैं। तो mechanical properties of fluid शुरू करते हैं। सबसे पहले fluid के बारे में पढ़ेंगे। What is a fluid? अब fluid के लिए देखिए, मैंने इसमें से पानी लिया, हमारे बोर्ड पे थोड़ा सा डाला और क्या होता है, फ्लो होता है। अगर हमने पानी लिया, देखिए हम यहाँ पे थोड़ा सा, मैं आपके लिए डालता हूं, देखिए हमने पानी थोड़ा सा डाला और हमने क्या कर लिया, बोर्ड थोड़ा सा टेढ़ा कर लिया। अब क्या हो रहा है, इट इज फ्लोइंग। तो हम fluids को सबसे पहले यही डिफाइन कर सकते हैं, anything which flows is a fluid. तो इसी लाइन से शुरू करेंगे और इसी पॉइंट से हमारा टॉपिक आगे लेके जाएंगे, anything which flows is fluid. तो आगे बढ़ते हैं बेटा। सो चलो दोस्तों शुरू, शुरू करते हैं कि व्हाट इज fluid. इसकी शॉर्ट नोट हमने बनाई है जो हमें एग्जाम में भी आ सकती है, तो शांति से देखिए क्या है। अब fluids के लिए क्या लिख सकते हैं हम, a substance that can flow. अब देखिए मैंने यहां पे क्या कर लिया, हमारा एग्जाम्पल के लिए लिक्विड हमने कंसीडर कर लिया है, ये हमारा fluid हो गया, मैंने पानी कंसीडर किया है। A substance that can flow is called as fluid. A fluid is a phase of matter that includes liquid, gases and plasma. अब सिर्फ liquids ही fluids नहीं है, गैसेस भी fluids है, plasma भी fluid है, because they are the, these are the states of matter which flows. ये फ्लो करती है, गैस भी फ्लो करता है। गैस हम यहां पे दिखा नहीं सकेंगे, यहां पे जो है That is also a gas which is flowing, and fluid is a phase of matter that includes liquid, plasma and gases. Fluid is a substance which deforms continuously under the action of external force. अब इसका क्या मतलब है? It deforms continuously under the action of external force, यानी क्या है कि इस पे अगर मैंने डिफॉर्मेशन, एक एक्सटर्नल फोर्स इस पे अप्लाई कर दिया तो क्या हो जाएगा, इसका शेप भी क्या हो सकता है, चेंज हो सकता है। यानी इसका खुद का shape it changes under the action of deforming force. तो ऐसा हमारा क्या है, fluids है। यानी क्या, fluids में इंटरनल रिस्टोरिंग फोर्सेस बेटा सॉलिड से कैसे है, कम है। आ रहा है समझ में आपको कि इंटरनल रिस्टोरिंग फोर्सेस सॉलिड से क्या हो जाएँगे, कम हो जाएँगे। और ये सबसे इंपॉर्टेंट ग्रीन कलर का पॉइंट हमने लिखा है that fluids are the substances which do not resist the shear force. अब shear force कौन सा फोर्स है, the force causing change in shape. अब मैं आपको एक इजी एग्जांपल बताने की कोशिश करता हूं, that may not be a proper example, but देखिए हमारे पास ये यहां पे एक शेप बना है लिक्विड का और मेरे पास एक खाली ग्लास है। मैं क्या करता हूं, मैंने इसमें क्या कर लिया, पानी भर लिया। अब यही लिक्विड था जो मैंने इसमें भर लिया और उसका शेप क्या हो गया, चेंज हो गया। और लिक्विड ने जरा भी इसे अपोज नहीं किया। अब अपोज नहीं किया तो किसे अपोज नहीं किया, चेंज इन शेप को। उसी तरीके से अगर मेरे पास कोई समझ लीजिए पेन है, एक हाईलाइटर पेन है, that is in solid state, मैं क्या करता हूं, इसे यहां से प्रेस करता हूं। अब प्रेस करने के बाद भी क्या होता है, it does not changes its shape. मैं इसको यहां से उठा के यहां पे रखता हूं, इसका शेप नहीं चेंज होता है। यानी that may be a common sense to you, but that is a important structure कि fluids are the substances which can not resist force causing change in shape. इसे शियर फोर्स भी कहा जाता है, टेंजेंशियल फोर्स भी कहा जाता है, कि जो अपना खुद का शेप क्या कर सकते हैं, चेंज होने दे सकते हैं, उनका शेप इजीली चेंज हो भी जाता है। Air, water, toothpaste, molten lava, यानी मैंने जानबूझ के ऐसे एग्जाम्पल लिखे ताकि आपको समझ में आ जाए कि we are, we have very very wide range of fluids. Molten lava तो हमने कभी देखा नहीं है, मैंने कभी देखा नहीं है, टीवी में ही देखा है, बट वो भी एक fluid ही है, क्योंकि उसमें भी क्या होता है, it also flows. लावा देखा होगा ना, जो आपने वोल्केनो से, ज्वालामुखी से जो बाहर निकलता है, that is our, that can be considered to be lava, and it also flows. And fluid flows under the action of, under the action of force और pressure. ये बहुत, ये हमें इस पूरे चैप्टर में क्या है, पढ़ना है कि fluid क्या होता है, फ्लो होता है under the action of pressure और फोर्स। अब इसका फ्लो कैसा रहेगा, कौन से टाइप के fluids हम कंसीडर करने वाले हैं, वो सब आ-, बाद में आएगा। पहले इन कैरेक्टरिस्टिक्स को और इन प्रॉपर्टीज को शांति से देख लीजिए। A substance that can flow is called as fluid. The substance which is flowing, it is a fluid. Fluid is a phase of matter that includes liquid, gases and plasma. सिर्फ liquids की बात नहीं होगी, सिर्फ वाटर की भी बात नहीं होगी, उसमें एयर है, plasma स्टेट ऑफ मैटर है। Plasma is a combination of liquid and solid, that is a state of matter. उनके बारे में बाद, बाद में डिस्कस करेंगे।
A fluid is a substance which deforms continuously under the action, action of external force. आप जैसे जैसे इस पे pressure अप्लाई करते जाएँगे, देखिए तो इसका शेप क्या होता है, चेंज होते रहता है। इट डिफॉर्म्स, डिफॉर्मेशन इसमें है, डिफॉर्मेशन है यानी क्या है, इंटरनल, देखिए वहाँ पे पानी गिरा था इसलिए दिख रहा ही ना है। हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, internal restoring force is zero, इसका इंटरनल रिस्टोरिंग फोर्स जीरो है। And fluids are the substances which cannot resist the shear force, shear force को रेजिस्ट नहीं कर सकते। अब शियर फोर्स यानी क्या, चेंज इन शेप उनका इजीली हो जाता है, क्योंकि जैसे मैंने इस पेन में पेन डाल दिया तो शेप चेंज हो गया लिक्विड का, और वो इतना इजीली हो गया कि उसने कुछ रेजिस्ट ही नहीं किया। तो it can also flow under the action of force और pressure. These are our fluids. अब इन fluids में बहुत सारे टाइप भी होते हैं और solids और liquids में बहुत डिफरेंस भी होता है, fluids में बहुत डिफरेंस भी होता है, तो उनके बारे में भी इस लेक्चर में हमें डिस्कस करना है। ये समझ में आ गया बेटा? कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि सर आगे बढ़िए तो हम आगे बढ़ते हैं। शॉर्ट नोट तो हमें लिख लेना है। शॉर्ट नोट आप कैसे लिखेंगे, पॉज कीजिए और शॉर्ट नोट लिख लीजिए, ताकि हमें अच्छे से आपके पास एक नोट्स भी तैयार हो जाएगी जिससे हम आगे बढ़ सकेंगे। समझ में आ गया बेटा आपको? तो पॉज कीजिए, लिख लीजिए और आगे बढ़िए, हम आगे बढ़ेंगे। तो देखिए हम पहला टाइप डिस्कस कर रहे हैं किसका, incompressible fluid का। अब incompressible fluid ये आइडियल fluid है बेटा, ये प्रॉपरली fluid हमारे लिए ऐसा होता नहीं है, ये आइडियल fluid की प्रॉपर्टी है, लेकिन इसे हमें एक बार एक्सप्लेन कर लेना है। तो हमारे पास क्या है, देखिए हमारे पास कुछ प्रॉपर्टीज है जो fluid की, जिसमें सबसे प्रोमिनेंट प्रॉपर्टी कही जाती है density. अब density हम सबको पता है, density is indicated as mass upon volume, mass upon volume. और जैसे जैसे pressure चेंज होगा वैसे वैसे volume क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। ये हमें केमिस्ट्री बताता है। और केमिस्ट-, केमिस्ट्री में ये भी पत-, पता चलता है कि pressure और volume ये बॉयल्स लॉ से कैसे है, कनेक्टेड है। तो वो तो बाजू में रख देंगे हम, लेकिन, लेकिन देखिए हम क्या कह रहे हैं, ऐसा एक आइडियल fluid हो सकता है जिसकी density does not change with change in pressure. क्या pressure बढ़ाते जाओ और उसकी density क्या हो, नहीं होगी, चेंज नहीं होगी। तो ऐसे लिक्विड को हम क्या कहेंगे, incompressible liquid fluid कहेंगे और fluid लिक्विड कहेंगे। अब आप एक बात ध्यान रखिए, कभी-कभी मैं fluid को लिक्विड भी कह दूँगा तो that may be a same thing, that वो एक फ्लो में हो सकता है, लेकिन आप fluid ही समझना। तो a fluid whose density does not change with change in pressure is known as incompressible fluid and density remains constant. तो ये एक आइडियल fluid का स्ट्रक्चर है बेटा।
कैसा है? आइडियल है। ऐसे liquids और ऐसे fluids बहुत कम देखने को मिलते हैं। न्यूमेरिकल्स में इनका बहुत काम आता है, इसलिए अगर न्यूमेरिकल में किसी ने लिख दिया कि we are taking a incompressible fluid, तो हमें यह कंसिडर करना पड़ता है कि उसकी density कैसी रहेगी, सेम रहेगी, नहीं तो density चेंज होती है, ये हम डिस्कस करने ही वाले हैं। अब प्रॉपर्टीज क्या लिख सकते हैं fluid की, हमने शॉर्ट नोट तो लिखी दी है, लेकिन प्रॉपर्टीज जो हमें याद रखनी है, जो हमें कंपल्सरी पता होनी चाहिए, क्या प्रॉपर्टीज है? It does not oppose deformation, has ability to flow and has ability to take, take shape of a container. अब देखिए, it has ability to take shape of a container, it does not deform, does not oppose deformation, it has ability to flow. ये बातें तो सब ठीक है, लेकिन मैं आपको मेरे हिसाब से सॉलिड और fluids में का एक डिफरेंस बताता हूं। समझ लीजिए हमारे पास ये सॉलिड है और ये हमारे पास क्या है, fluid है। अब सॉलिड और fluid में, ये सॉलिड ये fluid, इन दोनों में मेजर डिफरेंस क्या है बेटा? हम सॉलिड का शेप एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करके क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। Fluids का भी कर सकते हैं, लेकिन solids में एक और एबिलिटी होती है जिससे हम उसका शेप इंटरनली भी क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, जैसे हम fluids का नहीं कर सकते। और इनमें एक फोर्स होता है, that force is internal restoring force, जो fluids में नहीं है। यानी इंटरनल रिस्टोरिंग फोर्स solids में प्रेजेंट है, इसलिए उनका शेप कैसा है, फिक्स है, जो fluids में नहीं है, इसलिए वो क्या हो जाते हैं, फ्लो हो जाते हैं। समझ में आ रहा है आपको? तो ये एक मेजर डिफरेंस इनमें का है। हम अब क्या करने वाले हैं, देखिए हम अब pressure नाम की टर्म पर जाएंगे, जहां से हमारा चैप्टर प्रॉपरली स्टार्ट होने वाला है। आपको incompressible fluid याद आ गया। अब आप क्या कीजिए, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं चलते चलते, फिर बाद में इसे लिख लीजिएगा, तीन चार बार तो स्क्रीनशॉट लेना है आपको, तो वैसा भी आप कर सकते हैं। तो incompressible fluid क्या हो गया, density does not change with change in pressure, और प्रॉपर्टीज भी हमने लिख डाली fluids की। तो हमारे पास अब क्या है, pressure पे जाएंगे हम। Pressure बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर रहेगा और pressure के डिफरेंट एस्पेक्ट्स हमारे पास रहेंगे, व्हाट इज हाइड्रोस्टैटिक्स, और उससे हम फिर एक्सप्रेशन को क्या करेंगे, आज का लेक्चर हम वहां पे रुक जाएंगे। तो बहुत ही शांति से अब अगला पार्ट देखना है आपको, तो बेटा चलेंगे, कमेंट सेक्शन में लिखते रहिए, मुझे बताते रहिए। तो चलिए हमारा चैप्टर ऑफिशियली स्टार्ट करते हैं। हमारा चैप्टर जिस ब्रांच में आता है physics के, उसको कहा जाता है हाइड्रोस्टैटिक्स। अब हाइड्रोस्टैटिक्स क्या है? Hydrostatics is a branch of physics which deals with properties of fluids. It is a branch of physics which deals with properties of fluids. और इसमें सबसे पहले जो टर्म आती है that is called as pressure. अब मैं pressure को बहुत शांति से आपको एक्सप्लेन करूंगा। अब आप देखिए, ये एक लिक्विड कॉलम है बेटा, ये एक, ये एक लिक्विड है, आ रहा है समझ में? अब इस लिक्विड से इस सरफेस पर, ये जो नीचे सरफेस है, ये समझ में आ रहा है आपको, ये इस लिक्विड कॉलम से इस सरफेस पर जितना फोर्स एक्ट हो रहा है, और फोर्स कैसा एक्ट हो रहा है, वर्टिकल नॉर्मल फोर्स, समझ में आ रहा है मैं क्या लिख रहा हूं कि normal force acting per unit surface area. बहुत लोगों को समझता ही नहीं है कि pressure ऑफ fluid कहां पे एक्ट होगा। Pressure ऑफ fluid बीच में नहीं रहेगा, pressure ऑफ fluid fluid पे नहीं है, pressure ऑफ fluid कहां पे है? सरफेस पे है। जो सरफेस जिस कंटेनर में वो प्रेजेंट है। यानी अगर हमने, एक मिनट मैं इसको इसमें फिर से डाल देता हूं और समझ लीजिए, जब हम पानी भरते हैं तो ये सरफेस कांटेक्ट में होता है, तो पानी भरने के बाद इस सरफेस पे पर यूनिट एरिया जो फोर्स एक्ट होने वाला है, that is considered to be the pressure of fluid. समझ में आ गया आपको कि क्या है? It is the normal force exerted by fluid, normal force exerted by fluid per unit surface area. यहां से ऐसा normally per unit surface area, और सरफेस एरिया कौन सा? एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट, नीचे, नीचे तक। आ गया समझ में? तो it is called as a pressure. तो डेफिनेशन तो हमें पता भी थी, बहुत लोगों ने इसका डेफिनेशन को पहले पढ़ा भी होगा, सुना भी होगा, तो that is not important. But pressure हमारे आज से शुरू होने की टर्म के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। What is pressure? तो pressure is considered to be normal force exerted by fluid per unit surface area, area of contact, it is called as pressure, and pressure can be indicated as force upon area. अब फोर्स अपॉन एरिया है तो इसे हम इजीली क्या लिख सकते हैं? एफ अपॉन लिख लिया मैंने ए। अब यूनिट क्या बन जाएगा? फोर्स का यूनिट हो गया न्यूटन, एरिया का यूनिट हो गया न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और क्या बनेगा? डाइन पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ये तो बेटा यूनिट हो गए किसके? Pressure के। और pressure के यूनिट्स हो गए, ये हो गया एमकेएस में, ये हो गया सीजीएस में। दूसरी बात, pressure कौन सी क्वांटिटी है? स्केलर क्वांटिटी है, डज नॉट रिक्वायर डायरेक्शन, क्योंकि pressure अप्लाई हो सकता है। So force upon area, newton per metre square, dyne per centimetre square. और क्या पता होना चाहिए? डायमेंशंस पता होनी चाहिए। फोर्स की डायमेंशंस हम लिख सकते हैं M one L one T minus two upon area क्या हो जाएगा? L two, two in length. तो अगर ये न्यूमरेटर को जाएगा तो क्या बन जाएगा? One in mass minus one in length minus two in time. These are the dimensions for क्या होने के? Pressure बन जाएगी। तो this is not important structure, हमें तो पता होना चाहिए कि डेफिनेशन क्या है। अब हम क्या करेंगे, एक फॉर्मूला डिराइव करेंगे जिस फॉर्मूला से हम pressure इन लिक्विड कॉलम, जैसे ये एक लिक्विड कॉलम है, एक लिक्विड कॉलम है, और इस लिक्विड का इस सरफेस पे कितना pressure है ये हमें निकालना है। सीधे सीधे इसका ही निकालना है कि इस ग्लास में जो पानी है वो at the state of rest है, और इस ग्लास के पानी का इस लिक्विड के बेस पे, इस कंटेनर के बेस पे कितना pressure अप्लाई हो रहा है। तो that will be our first formula of the chapter, और उस फॉर्मूला से हम क्या करेंगे, रुक जाएंगे। तो डेफिनेशन समझ में आ गई है आपको। डेफिनेशन क्या है बेटा? F upon A, F upon A that is force upon area. The normal force exerted by fluid per unit surface area of contact, it is called as pressure. कोई सीधे सीधे भी ऐसे लिख लिया कि फोर्स पर यूनिट एरिया, तो भी बराबर है, तो उसको भी हम रॉन्ग नहीं दे सकते। बट टेक्निकली कैसा है, हमें ये लिखना पड़ेगा कि हम जो फोर्स कंसीडर कर रहे हैं वो नॉर्मल फोर्स है, 90 डिग्रीज पे फोर्स है, and that can be considered. आगे समझ में बेटा? आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला डिराइव करना है, शांति से देखते रहिए। तो बेटा हम एक एक्सप्रेशन सॉल्व करेंगे, expression for pressure exerted by liquid column. अब क्या है, देखिए डायग्राम कैसी है, ये हमारा वेसल था ऐसा ही सेम जो हमने निकाला है। इसके अंदर हमने जैसे एक ये एक जैसे ये डाल दिया है, वैसा जैसे ऑरेंज कलर का अंदर है वैसा एक हमने ऑरेंज कलर का वेसल कैसे कर लिया, अंदर डाल दिया। जैसे ऑरेंज कलर का वेसल अंदर डाल दिया, उसका A, this is cross sectional area, और उसकी हाइट कितनी है, एच है। हमें क्या निकालना है कि इसके अंदर जो लिक्विड कॉलम है उससे इस क्रॉस सेक्शनल एरिया पे कितना pressure आ रहा है, कितना pressure आ रहा है, that is our basic requirement कि वो हमें निकालना है। समझ में आ गया आपको क्या निकालना है? तो रो क्या बन गई, रो, ये सिंबल कैसा है, रो है, density का सिंबल है। Rho it is density of liquid. Cylinder having area of cross section A and height H is inside the vessel. अब हमें क्या करना है, हमने कंसीडर कर लिए M is mass of liquid column, V is volume of liquid column and P is pressure. अब हमें क्या करना है, इन सबको मिला के हमें एक एक्सप्रेशन बनाना है जिससे हम pressure निकाल सके। अब pressure का फॉर्मूला हम सीधे सीधे क्या लिख सकते हैं, pressure is equals to force upon क्या बनेगा, एरिया बनेगा। Pressure, एरिया कौन सा, एरिया ऑफ लिक्विड कॉलम। और फोर्स कितना हो सकता है बेटा, फोर्स जितना यहां पे लिक्विड प्रेजेंट है उसका वेट ही तो फोर्स होगा ना, उसका वेट ही क्या होगा, फोर्स होगा। तो हम क्या लिख सकते हैं, एम जी अपॉन क्या बन गया, ए बन गया। This our pressure. Expression खत्म नहीं हुआ है, हम फॉर्मूला डिराइव करने वाले हैं। लेकिन P is equals to क्या बन गया, M G upon A, because force कितना अप्लाई हो रहा है, force is the weight of that particular liquid column. But हमें मास ऑफ लिक्विड पता नहीं होता है। Mass of, mass of liquid, mass of fluid, it is very hard to know. इसलिए हम क्या करते हैं, कंसीडर density. अब density कंसीडर करेंगे, rho is equals to M upon क्या बनेगा, वी बनेगा। मास अपॉन क्या हो जाएगा, volume. और मास की वैल्यू कितनी आएगी आपकी, रो मल्टीप्लाइड बाय वी. आ गया, rho multiplied by V where V is volume. तो हम लिख सकते हैं mass is equals to rho multiplied by क्या हो सकता है, volume हो सकता है। अब volume ऑफ लिक्विड कॉलम, तो हम इन कंटेनर से ये भी लिख सकते हैं बेटा, M is equals to rho multiplied by area of cross section multiplied by क्या लिख सकता हूं मैं, हाइट, क्योंकि volume के बदले हम एरिया मल्टीप्लाइड बाय हाइट लिख सकते हैं, लिख सकते हैं length into breadth into height, that is volume. Length into breadth यानी क्या होता है, एरिया है। मैं आपको एक बार फिर से लिख के दिखाता हूं कि हम क्या कर सकते हैं। अब किसी को समझ में नहीं आ सकता तो mass is equals to rho लिख लिया, मल्टीप्लाइड बाय क्या लिख लिया, volume लिख लिया। अब रो एज इट इज लिख लिया। अब volume का फॉर्मूला क्या होता है, Length into breadth into height. Length into breadth यानी क्या हो गया? एरिया। तो हमारा मास का फॉर्मूला कितना बना? Rho multiplied by A multiplied by क्या बन गया? H is equals to M. हम यहाँ पे क्या कर लेंगे? सब्स्टिट्यूट कर लेंगे और हमारा फाइनल एक्सप्रेशन आएगा that pressure exerted can be given as M के बदले क्या लिख लिया? Rho A H G upon A. आ गया? ए क्या हो गया? कैंसल। तो P is equals to क्या बन गया? Rho H G, where rho क्या है बेटा? Density ऑफ लिक्विड, एच क्या हो गया? हाइट। हाइट किसकी? Height of liquid column, and G it is acceleration due to gravity, and this is the expression for pressure. ये फॉर्मूला हमारा लगेगा जब हम क्या करेंगे, एप्लीकेशन करेंगे, और ये एक्सप्रेशन हमने बनाया है P is equals to rho H G. बहुत ही इजी एक्सप्रेशन है। अगर आपको एक्सप्रेशन ऐसा है कि expression for pressure exerted by liquid column and on what factors pressure depends, किन फैक्टर्स पे डिपेंडेंट है, तो ये डिपेंडेंट किस पे है? रो, एच और जी पे। Rho is density of liquid, H is height. Height कौन सी? Height of this liquid column कितना चढ़ा हुआ है यहाँ पे, that is the expression. And G is acceleration due to gravity. ये सब हो कहां पे रहा है, acceleration due to gravity exactly वहां पे कितना है। एक बार फिर से बताता हूं कि पी क्या हो गया, pressure अपॉन एरिया। जिनको समझ में आ गया बेटा कमेंट सेक्शन में लिखे कि समझ में आ गया है। और फिर से एक बार देखिए, pressure क्या आ गया, pressure is equals to force upon area. तो फोर्स कितना है, लिक्विड कॉलम जितना प्रेजेंट है उसका वेट, तो उसका वेट कितना लिख लिया हमने, एमजी। तो इक्वेशन आ गया एमजी अपॉन ए। अब हमें क्या करना था, मास को रिप्लेस करना था। तो मास को रिप्लेस करने के लिए हमने क्या कंसीडर किया, density कंसीडर की, and density can be indicated as mass upon volume. It is mass upon volume. अब volume के लिए, मास के लिए क्या बन गया, rho into volume. Rho into volume, volume के वॉल्यूम क्या आती है, length into breadth into height. Length into breadth is equals to area H, वैसे क्या वैसे हमने एम को सब्स्टिट्यूट की वैल्यू और पी इज इक्वल्स टू हमें इक्वेशन क्या मिल गया, rho A H G upon A. A क्या हो गया कैंसिल, इक्वेशन क्या बन गया, रो एच जी। आ गया समझ में? एक्सप्रेशन मुझे लिख के भेजिए बेटा, ये इंपॉर्टेंट चैप्टर होने वाला है, हम रोज इसका एक एक एक्सप्रेशन लेंगे। बहुत ही जल्दी भी खत्म हो सकता है अगर हमने रेगुलर इसका पढ़ाई कर लिया, लेकिन सबका होमवर्क आना चाहिए ताकि हम आगे बढ़ सकते हैं। आ गया समझ में बेटा? तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, पढ़ते रहिए। Fluid Mechanics बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, छोड़ना नहीं है, कंप्लीटली हो जाएगा। चैप्टर इंपॉर्टेंट है, 3 से 4 मार्क का चैप्टर हमारे टेक्स्ट बुक में है। तो बेटा पढ़िए, होमवर्क करके भेजिए। Thank you.